बैसीरियल एक ट्विस्ट अनेग यही तो है सीरियल के दुनिया बैसी टीवी के सीरियल कुणली भागय में जहां एक तरफ प्रीता निधी को गुंडों से बचा रही है तो वही इन सब में वो हो जाती है घायल और सीधा बहुत जाती है अस्पताल लेकिन अस्पताल में भी आ गया है नया ट्विस्ट क्योंकि राजवीर पहुँच किया है प्रीता को किड्नाप करने के लिए जी हां अपनी ही ममी को अस्पताल से वीलचेर पर वेहोश कर वो अपने घर ले जा रहा है भै राजवीर ने अपनी ममी प्रीता को कर लिया है किड्नाप और अस्पताल से प्रीता हो गई है गायब ये बात करन को पता चलती है और वहां दूसरी तरफ करन हो गया है परिशान ये मुझे आइडिया नहीं है कि मैं कैसे ढूंडूंगा लेकिन हाँ गायब हो गई है ये मुझे पता चला है कि वो वहाँ पर नहीं है अपने वार्ड में आई सीउ में तो मैं वहाँ पर पहुंचता हूँ और मुझे वहाँ पर दिखाई नहीं देती है तो अब बस पूरे का पूरा आगे का काम मेरा ढूर नहीं होगा अब तक हिटन मिस हो रहा था लेकिन अब तो हिटन मिस नहीं होग बस ढूड़ना ढूड़ना होगा अभी वैसे एसास नहीं होंगे अभी हावाई नहीं चलेंगी बैसीन तो काफी सीरियस है लेकिन इस सीम को फिल्म आते वक्त देखिए बहाइंड सीन कितनी मस्ती हो रही है जहां एक तरफ प्रीता करन और राजवीर के रिष्टों की उल्ज बड़े वाले हमाई ये सीन्स गए थे इसमें पुलिस्टेशन में जहां पर शौर्या को लेकर कई बाच्चीत होती है तो शौर्या को प्रीता ढूंडेगी और हम प्रीता को ढूंडेंगे और राजवीर इनको छुपाएगा तो अभी ये ही चलेगा सारे का सारा खिचडी सीन का वही है कि प्रीता आई थी मिली और उसके बाद में अचानक से गाय बोगी खुदी चलके निकल गई बहुती क्यूट सीन एक लिखा गया था ये वाला जो बाप और बेटे की वीच में था थोड़ी जिनोग जोग थोड़ा सा सीरियसनेस लेकिन साथ में मुद्दा भी रखा हुआ है वैसा वाला और थोड़ा सा फन एलिमेंट भी है खेर ये सब तो चलता रहेगा लेकिन फिलहाल ट्विस्ट ये है कि प्रीता अस्पताल से गायब हो गई है वह अब देखना होगा कि कैसे करन प्रीता को ढूनता है मुंबई सी प्रीती राणी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट हाँ तो 24-7 दिखाते हैं आपको एंटर्टेन्मेंट का आई न तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है आप इससे लाइक करें कमेंट देके अपनी राय जरूर दे और ऐसे ही एक्स्लूसिफ कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप यही वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बूक पेज को फॉलो जरूर करें नाम तो आप सब जानते हैं ना सास बहू और बेटिया और हाँ सास की साथ हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना ना भूले